दोस्तों ये बॉलिवुड वाले इतने स्वार्थी, इतने मौका परस्त लोग है कि अपना काम निकल जाने के बाद किसी भी इंसान को भूल जाते हैं, भले ही उस इंसान की जिंदगी इस देश के लिए बहुत ज़्यादा माइने रखती हो। दुनिया की सबसे खूब सूरत औरत, ऐसा कहा जाता है एश्वर्या राय, ये इतनी बड़ी मौका परस्त, इतनी बड़ी मतलबी निकली जिसके बारे में क्या ही कहा जाए, आपको याद होगा कि सरब जीत के उपर एक फिल्म बनी थी साल 2016 में, उस फिल्म में एश्वर्या र तक रही, उनके हाव भाव, उनके अंदर की जो जो कहानिया है, उसे सीखने का काम किया था, और पुरी तरह से शुटिंग के दोरान दलवीर कौर और एश्वर्या रा साथ रही, एक दूसरे का साथ देते रही, इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि दलवीर कौर के पैर तक हुनों ने चुए थे मंच के उपर, अपनी मा जैसी बताया, बहन जैसी बताया, क्या-क्या बताया, ये तो होते ही है मौका परस्त, लेकिन कल दलवीर कौर के जब मौत हो गई, तो एश्वर्या राय वहां पहुची तक नहीं, पहुचने का छोड़ दीजे, एक शब्द त सबसे बड़ी ये है कि इस फिल्म में जिनोंने सरबजीत का किरदार निभाया था, रंदी फुद्डा, रंदी फुद्डा इतने अच्छे, इतने बेहतरीन इंसान है, और आगे भी रहेंगे, हमेशा सही है, रंदी फुद्डा पंजाब पहुचे, उन्होंने जो भी साथ दिया, भाग लिया और अंत तक खड़े रहें वहाँ पर, और एक एश्वर्या राय है, जिन्होंने सिर्फ पैसे कमाए उस फिल्म से और निकल गई, कहानी ये भी है कि एश्वर्या राय ने इस फिल्म के रिलीज के बाद कभी भी दल्बीर कौर्ड से कोई भी कॉंट सरफ जीत की कहानी जीने नहीं पता वो इस फिल्म में देख सकते हैं कि किस तरह से वो रास्ता भटक कर पाकिस्तान चले जाते हैं, इंडिया का बॉर्डर क्रॉस करके, और फिर वहाँ पर पाकिस्तान वाले उन्हें किरपतार कर लेते हैं, 20 साल तक उन्हें जेल में बंद जाता है, तरपाया जाता है, बहुत सारे जुल्मों सितम किये जाते हैं उनके उपर, और रंत में जब रिहाई की बारी आती है, जब ऐसा लगा था कि सरफ जीत छूट कर इंडिया आ जाएंगे, तब पाकिस्तानियों ने अपनी कायरना हरकत दिखाई और अपने क्रूर कै जुमी के उपर, शहीदों के उपर और ऐसे जो लोग हैं जिने जेल में इतनी यातनाय दी गई, इनके उपर जब फिल्मे बनाते हैं तो ऐसा लगता है कि इन से बड़ा देश भक्त कोई नहीं है, लेकिन उसके बाद ये कभी इन परिवारों को पूछते नहीं है, ना ही बाते करते हैं, यहां तक की मौत हो जाए तो भी नहीं करते हैं, और हम उमीदे कर रहे थे कि सुशान सिंग राटपूत की मौत पर ये बॉली डॉले कुछ बोलेंगे, जब इस मामले में नहीं बोलेंगे, तो सुशान सिंग राटपूत से तो बहुत सारे लोगों को नफर उनको उनका फर्ज नहीं बनता था नहीं किया लेकिन बेटे की फिल्म दसवी आती है कोई एक शब्द लिग देता है तारीख में तो उसका स्क्रेंशॉट शेयर करना शुरू कर देते हैं यह वही परिवार है थाली में छेदवाला यह वाकई में थाली में छेदवाला पर कि अमिताब बच्चन के जैसा मतलबी परिवार कोई नहीं है यह सिर्फ मतलब निकलते ही लोगों को भूल जाते हैं और यह वाकई में सच भी है यह दिखाता है यह दर्शाता है एश्वरा राय का मतलबी पन कि सरब जीत के फैमली के साथ वो कितनी टच में थी